सर्दियाँ तो स्टार्ट हो गई हैं तो अब इस समय आपके आपके भी गार्डन में खूब अच्छे अच्छे फ्लावरिंग प्लांट आ गए होंगे। मेरे पास भी प्लांट है जो कि मैं इस वीडियो में आपको दिखा रहा हूँ। तो आज की वीडियो होने वाली है कि आप सर्दियों में अपने फ्लावरिंग प्लांट से कैसे ज़्यादा से ज़्यादा फ्लावर लें और खूब सारे फ्लावर आए आपके पौधे पे जो कि देखने में काफ़ी अच्छे लगे। तो वीडियो में आप लास्ट तक बने रहें और चैनल पर पहली बार आए होंगे तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सामने ये आप दैंथस देख पा रहे होंगे, ये देखिए दैंथस में भी ब्लूमिंग स्टार्ट हो गई है और ये देखिए ये वाले दैंथस में भी और कैलेंडुला में भी खूब अच्छी एकदम ब्लूमिंग स्टार्ट हो गई है। ये देखिए पिटूनिया का भी एक फ्लावर खिला था पिंक कलर का जो कि अब गिर गया है। और यहाँ पे देखिए marigold खूब अच्छे से एकदम खिला है मेरा यहाँ पे। देखिए इसमें काफ़ी सारी एकदम नई नई बर्ड्स आई हैं जो कि अब फ्यूचर में खिलेंगी। और ये देखिए ये मेरी गजेनिया है, इसमें भी देखिए आपको ये सामने बर्ड दिख रही होगी। ये काफ़ी अच्छी इसमें हेल्दी एकदम बर्ड आ रही हैं। तो सबसे पहले तो आपको अपने फ्लावरिंग प्लांट जितने भी है इन्हें आप नाइट्रोजन वाली अगर खाद देते होंगे तो वो एकदम रोक दें, क्योंकि नाइट्रोजन वाली जितनी भी खाद रहती हैं सारे से इनकी लीफ एकदम अच्छी होती हैं। तो आप इस समय खाद रोक दें नाइट्रोजन वाली। इस समय आप इन पौधों को ऐसी खाद दें जो कि हल्का गर्म रहे, जैसे कि आप इसमें मस्टर्ड केक दे सकते हैं, वो काफ़ी अच्छी सारे विंटर फ्लावरिंग प्लांट के लिए रहती है, वो दे सकते हैं। और भी थोड़ा बहुत कोई खाद दे सकते हैं जो कि गर्म खाद होती है। और दूसरा सबसे अहम काम ये होता है, ये देखिए जितने भी इसके स्पेंट फ्लावर्स रहते हैं, ये देखिए इस तरीके से आप उन्हें रिमूव कर दीजिए। देखिए पिटूनिया का ये वाला खिल गया है तो इससे भी मैं रिमूव कर रहा हूँ। अभी आप सीड पॉट के चक्कर में ना पड़े, क्योंकि अभी विंटर पूरा बचा है, जब एकदम अच्छे से विंटर जाने लगेगा तब आप इसके सीड पॉट के पीछे पड़िएगा, तब इसके फ्लावर छोड़िएगा, तब सीड पॉट बनेंगे तो वो ज़्यादा अच्छे रहेंगे। तो देखिए इस तरीके से कुछ फ्लावर्स ख़राब हो गए थे तो मैं इन्हें रिमूव कर दिया हूँ। आप ये हर दूसरे तीसरे दिन अपने पौधे में चेक करके जो भी आपको स्पेंट फ्लावर मिले वो निकाल दें। निकाल के आप इसे किसी गमले में इस तरीके से डाल सकते हैं, वहाँ पे भी वो खाद बन जाएगा। देखिए ये marigold भी अब धीरे धीरे ख़राब हो रहा है, क्योंकि जो अगर सीड पे ये आप फोकस करने लगेगा आपका पौधा, जब ये सीड बनाने लगेगा तो आपका पौधा जल्दी से ख़राब हो जाएगा, उसमें ज़्यादा फ्लावर्स नहीं आएंगे, फ्लावर की साइज़ छोटी हो जाएगी, बहुत सारे मतलब उसमें बैड इफ़ेक्ट होने शुरू हो जाएंगे, तो आपका पौधा ख़राब हो जाएगा। अगर आप महंगे महंगे नर्सरी से पौधे लाए होंगे तो वो भी आपके पूरी मेहनत बर्बाद हो जाएगी, पूरा पैसा भी आपका बर्बाद हो जाएगा। तो इन सभी बातों का आप ध्यान रखें और इन सभी पौधों को आप ऐसी जगह रखें जहां इन्हें हाफ डे की धूप मिले, या तो फिर मॉर्निंग की या तो फिर इवनिंग की मिले, तो काफ़ी अच्छे आपके सारे ये जो फ्लावरिंग प्लांट है वो चलेंगे। ये देखिए डायंथस में खूब अच्छे से फ्लावर हो रहे हैं। और पिटूनिया मेरे पास एक और था जो कि ख़राब हो गया था ओवर वाटरिंग की वजह से। तो हाँ, आप ओवर वाटरिंग भी एकदम ना करें, जब इसकी मिट्टी एकदम ड्राई हो जाए ऊपर से तभी आप अपने पौधे में पानी डालें इन सभी फ्लावरिंग प्लांट में, क्योंकि इन्हें ज़्यादा पानी पसंद नहीं होते। ये देखिए नीचे से इनकी ये काफ़ी कमज़ोर पौधे होते हैं, ये ओवर वाटरिंग की वजह से ये गल जाते हैं ये सारे पौधे। तो आप इनमें ओवर वाटरिंग एकदम ना करें, ओवर वाटरिंग से आप बचें। ये देखिए आप इसे अगर सेव कर लेंगे तो ये आप अगले साल के लिए भी बच जाएंगे। जब जनवरी एंड हो जाए, फरवरी स्टार्ट हो जाए, तब आप सीड इस पे इसके ऊपर छोड़ सकते हैं कि इसका फ्लावर जो है वो सीड में कन्वर्ट हो जाए, तो फिर आप इसका सीड भी सेव कर सकते हैं। इसी तरीके से आप भी लगाइए अपने सारे विंटर के खूबसूरत फ्लावरिंग प्लांट को और वो खूब अच्छे से आपके गार्डन में चलेंगे। आई होप आप भी अब इसी तरीके से अपने सारे पौधों को सेव कर लेंगे और खूब अच्छे से उनसे फ्लावर लेंगे। चलिए फिर मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ, तब तक के लिए चैनल के साथ जुड़ जाइएगा।